हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल HINDI GYAN में। मित्रों, आज की जो हमारी हिंदी की क्लास है वह कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल के चतुर्थ सेमेस्टर के विद्यार्थियों के लिए है, जिन्हें मैं आज हिंदी साहित्य का पाठ्यक्रम बताऊंगा। आज का हमारा यह वीडियो पाठ्यक्रम पर आधारित है। बहुत सारे विद्यार्थियों का पूछना था कि कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल के चतुर्थ सत्रार्ध का हिंदी साहित्य का सिलेबस उन्हें बता दिया जाए, पाठ्यक्रम उन्हें बता दिया जाए। तो आज हम देखते हैं पाठ्यक्रम और इसमें कुछ चेंज हुआ है। आप लोग देखेंगे 2000 मैं आपके सामने लाया हूँ, 2018 में कुछ चीज़ें चेंज हुई थी, वो हमारे फ्रंट में है। 2018 में वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को, जो एक नंबर के आपके क्वेश्चन आते थे, प्रश्न आते थे, उनको हटा दिया गया है। देखेंगे इसमें लिखा है परीक्षा नियंत्रक कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल, डेट भी आप देख सकते हैं। विषय है विद्या परिषद कुमाऊं विश्वविद्यालय द्वारा परीक्षाओं में वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हटाने के संदर्भ में। तो आप लोग वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न हैं उनको ना पढ़ें या फिर उनके चक्करों में न रहें। तो यह 28 नौ 2018 का यह लेटर है, आप लोग देख सकते हैं नीचे ये सारा कुछ इसमें बताया गया है। अब हम जाते हैं सिलेबस की ओर कि पाठ्यक्रम क्या है। तो देखते हैं कि जो हमारा पहला पेपर रहेगा, अर्थात चतुर्थ सत्रार्ध वालों के लिए जो पहला पेपर रहेगा वह सप्तम पेपर कहलाएगा। हालांकि वह इनका पहला पेपर होगा क्योंकि चतुर्थ सत्रार्ध वाले इससे पहले छह बुक्स पढ़ चुके हैं, छह प्रश्न पत्र वह हल कर चुके हैं। तो बुक का नाम है छायावादोत्तर हिंदी कविता। छायावादोत्तर अर्थात छायावाद के उत्तर का, अर्थात छायावाद के बाद की जो कविताएं हैं वह आपके इस सिलेबस में लगी हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों का यह कहना था कि छायावादोत्तर हिंदी कविता और प्रोफेसर शिरीष कुमार मौर्य हमें सिलेबस में मिल गया है, लेकिन इसमें पुस्तकें कौन-कौन सी लगी हुई हैं, कौन-कौन सी बुक्स इसमें लगी हुई हैं, इसके बारे में वह जानना चाह रहे थे। तो मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसमें कौन-कौन सी बुक्स लगी हुई हैं। छायावादोत्तर जो हिंदी कविता आपका पाठ्यक्रम है उसमें जो आपकी बुक लगी हुई है, पुस्तक लगी हुई है, वह है छायावादोत्तर हिंदी कविता और उसके संपादक हैं प्रोफेसर शिरीष कुमार मौर्य जी। तो आप लोग देख लेंगे, अगर आपके पास पुस्तक है छायावादोत्तर हिंदी कविता तो बेहतर है, अदरवाइज आप लोग देखेंगे कि उनमें कौन-कौन सी कविताएं आपके पाठ्यक्रम में हैं। तो सबसे पहले आपकी जो कविता है वह अज्ञेय जी की कविता है। अज्ञेय छायावादोत्तर काल के बहुत बड़े कवि हैं। उनकी पहली कविता है कलगी बाजरे, दूसरी कविता है यह दीप अकेला। उसके बाद गजानन माधव मुक्तिबोध जो बहुत प्रसिद्ध कवि हैं, उनकी कविताएँ हैं भूल गलती, एक रग का राग, दो कविताएँ उनकी हैं। तीसरे हैं नागार्जुन, नागार्जुन की कविता है अकाल और उसके बाद, उसके बाद है कालिदास। दोनों कविताएँ इंपॉर्टेंट हैं। अगले हैं शमशेर बहादुर सिंह, जिनकी कविताएँ हैं सूना सूना पथ है उदास झरना, वह सलोना जिस्म, दोनों कविताएँ हैं। भवानी प्रसाद मिश्र की हैं कहीं नहीं बचे और गीत फरोश, दोनों इंपॉर्टेंट कविताएँ, दोनों सरल कविताएँ हैं। इसके बाद आप देखेंगे कुछ कविताएँ और लगी हुई हैं। कुंवर नारायण जी की नचिकेता, केवल एक कविता लगी हुई है, इसे आप देखेंगे। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, मैंने कब कहा, और दूसरी कविता है हम ले चलेंगे। उसके बाद केदारनाथ सिंह की कविताएँ हैं रचना की आधी रात, फर्क नहीं पड़ता, दो केदारनाथ जी की हैं कविताएँ। तो आपके पास ये राइटर हैं, लेखक हैं और इनकी ये कविताएँ हैं। आपको आपका सिलेबस मिल गया फर्स्ट पेपर का, जो आपका पहला पेपर होगा जिसे हम सप्तम प्रश्न पत्र के नाम से जानेंगे। अब देख लेंगे हमारे परीक्षा में आ क्या रहा है। हमारे परीक्षा में छह व्याख्याएं आएंगी, जिसमें से हमें तीन व्याख्याएं करनी होंगी और प्रत्येक व्याख्या छः नंबर की होंगी। तो छः तिया अठारह, अठारह नंबर की तीन व्याख्याएं हो गई। उसके बाद दो लघुत्तरीय प्रश्न आएंगे, जबकि चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चार प्रश्नों में से आपको दो के उत्तर देने हैं, तो दो के उत्तर आप साढ़े तीन, साढ़े तीन नंबर के हैं, सात नंबर। आपके तीन दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएंगे, जिन्हें आलोचनात्मक प्रश्न कहा जाता है। यह आपके दस नंबर के होंगे, आपको यह करने होंगे और इसमें आपको विकल्प मिल सकते हैं कि आपको अथवा में कौन-कौन से करने हैं। इसके बाद देखेंगे आपके 55 मार्क्स का हो गया। उसके बाद आपका आंतरिक मूल्यांकन है। आंतरिक मूल्यांकन में आप असाइनमेंट और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आंतरिक मूल्यांकन के अंतर्गत आती हैं, वह आपका 20 नंबर का है, कुल मिला के 75 नंबर। तो 75 नंबर का आपका पहला पेपर हो जाता है 75। और उसके बाद हम जाते हैं दूसरे पेपर में, देखते हैं द्वितीय पेपर में क्या है।
द्वितीय प्रश्न पत्र देखेंगे, स्नातक चतुर्थ सत्रार्ध हिंदी साहित्य अष्टम प्रश्न पत्र स्मारक साहित्य। देखेंगे अष्टम प्रश्न पत्र, अर्थात यहाँ पर आपका सेकंड पेपर। आप लोग छह paper first sem, second sem, third sem में पढ़ चुके हैं। तो अभी यहाँ पर देखेंगे स्मारक साहित्य। स्मारक साहित्य के अंतर्गत क्या-क्या है हम इसे भी देखेंगे। पिछहत्तर नंबर का पेपर होगा और निर्धारित जो पाठ्यपुस्तक है वह स्मृति वीथिका है, जो प्रोफेसर निर्मला डेला बोरा जी द्वारा संपादित की गई है। स्मारक साहित्य आपके सिलेबस का नाम है और जो उसमें पुस्तक लगी हुई है, पाठ्यक्रम जो दे रखा है वह स्मृति वीथिका नाम से दिया है। हालांकि स्मरण वीथिका नाम से पुस्तक आ रही है, अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज आप लोगों को मैं दिखा देता हूं कि इसके अंदर सिलेबस क्या-क्या है, आप लोग देख लेंगे। स्मरण वीथिका के अंदर स्मारक साहित्य, गृहीत साहित्यकार और देखेंगे इसमें रेखा चित्र और संस्मरण लगे हुए हैं। आपको केवल पुस्तक के अंदर बहुत कुछ दिया गया है, आपको रेखा चित्र पढ़ने हैं और संस्मरण के पढ़ने हैं। रेखा चित्र किसे कहते हैं, संस्मरण किसे कहते हैं, अधिकतर यही क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखेंगे रेखा चित्र में है महाकवि जयशंकर प्रसाद, शिवपूजन सहाय जी द्वारा लिखा गया है, मखदूम बख्श यह सेठ गोविंद दास जी द्वारा लिखा गया है। उसके बाद लल्लू कब लौटोगे यह बनारसी दास चतुर्वेदी जी द्वारा लिखा गया है। एक कुत्ता एक मैना डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, यह बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हैं प्रोफेसर शशांक विष्णुकांत शास्त्री। ये आपके पांच रेखा चित्र हैं। उसके बाद आप देखेंगे संस्मरण, रेखा चित्र और संस्मरण में बहुत कम अंतर होता है, आप लोग इसे पढ़ लेंगे। संस्मरण में तुम्हारी स्मृति, संस्मरण का स्मृतिकार यह अज्ञेय जी द्वारा लिखा गया है। दादा स्वर्गीय पंडित बालकृष्ण शर्मा नवीन डॉक्टर नगेंद्र जी द्वारा लिखा गया है। निराला भाई महादेवी वर्मा, निराला भाई भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि आपके केवल चार संस्मरण और पांच रेखा चित्र हैं, सारे के सारे महत्वपूर्ण हैं, किंतु फिर भी कुछ चीज़ें जो खास इंपॉर्टेंट हैं। तो ये था आपका सिलेबस। अब आप देखेंगे कि आपका ये सेकंड पेपर में क्या-क्या आना है। सेकंड पेपर आपका स्मारक साहित्य है, इसका अंक विभाजन इस प्रकार है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके नहीं आएंगे। 2018 में आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न हटा दिए गए हैं, 19 के पेपर में नहीं आए थे। तो आगे देखेंगे पाठ्यपुस्तक से तीन व्याख्याएं आएंगी, जो आपके संस्मरण और रेखा चित्र हैं उसमें से तीन व्याख्याएं आएंगी, हालांकि छह व्याख्याएं आएंगी, छह में से तीन करनी होंगी। दो लघु उत्तरीय प्रश्न आएंगे, तीन दीर्घ उत्तरीय आलोचनात्मक प्रश्न आएंगे और आंतरिक मूल्यांकन आपके 20 नंबर का होगा। तो मित्रों, आप लोग अपना सिलेबस जान लेंगे। सिलेबस को जानने के बाद अपने सिलेबस को पढ़ें और देखें। जो भी आपको समस्या आती है आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करें, मुझसे पूछें और आपको आपके प्रश्नों का उत्तर मिलेगा। साथ ही आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आने वाले वीडियो आपको समय से मिल सकें और उसकी जानकारी आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।